देखा जाये तो कल बजेट पेश हुआ है मोहन शरकार का पहला बजट है और इसमें देखते हैं स्कूल सिख्षवाग के लिए कितना बजट प्राप्थ हुआ है जैसा कि यहाँ पर हम देख रहा हैं सिख्षवाग पर कुल बजट 52,622 करोड रुपए का बजट का वीडियो को like and share करना नहीं बूलिएगा चलिए देखते हैं जैसे कि सरकार द्वारा इस साल सरकारी इश्कूल उपर 11,000 सिक्षक भरती की जाएगी इसमें खेल, रत, सगीत, सिक्षक भी सामिल होंगे तो साथ यो बड़ी मात्रा में जहां सिक्षक भरती होना है वेरहाल अगर बात करते हैं सिक्षक भरती की तो मोच लिए अगर देखा जाए तो यह 11,000 में अधिकता जो सिक्षक रहेंगे वह प्रात्वक सिक्षक भाले पद पर भरती होना है साथ में 2023 में जो परिक्षा लिती उन पदों पर भी भरती की जाएगी इसके अलाबा जैसे कि संगीत सिक् अभी तक प्रदेश में करीब 270 सीम राइज स्कूल सरसुद्दा पूर्ण बनाए जा रहे हैं सीम राइज स्कूलों में सरसुद्दा बनाने हितु करीब 378 करोर रुपय का बजट दिया गया है वही अभी तक 542 पीम स्री इसकूल चिन्नित किये गया है इस बजट में प्रदेश में आइटी पार्क के लिए करीब 170 करोर रुपय मिले हैं वही आई टी फीस प्रतिपूर्थी के लिए 500 करोर रुपय दिये गया है साइकल बित्रड योजना के लिए 310 करोर रुपय दिये गया है अतिती सिक्षकों को मान दे के लिए 933 करोर रुपय दिये गया है सरकारी स्कूलों में चात्रवास पुत्काला अन्न के लिए 150 करोर रुपय दिये गए अब साथीओं यहां पर जैसे कि आथिती सिख्षकों के लिए मान्दे 933 करोर रुपय दिये गए जब नियमत सिख्षक रखना चाहिए नियमत सिख्षकों की इसमें भरती का हवाला दिये गए तो उस पर भर्ती होना चाहिए ना कि अतिती रखे जाना चाहिए तो साथ यो इसी परकार की सिक्ष्या विवाज से समद्ने लेटेस्ट अबडेट के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए खिलते हैं अगले अपटेट